हलो फेंड्स गुडवीनिंग और वेलकम टू माई चैनल जैसे हमने मौरी में देखा था कुछ लर्निंग किया था उसके बेस में अगर मार्केट में पॉजिटिफ सेंटिमेंट्स को अगर आपने देखा होगा ते देफिनेटली वहां से आपको पॉजिटिफ सेंटिमेंट् इपोर्टन बना हुआ है नीचे आएगा तो यह सपोर्ट का काम करेगा और ऊपर जाएगा तो प्लस मैनस हंड्रेट पॉइंट लेके चलते हैं क्योंकि आप थोड़ा सा 150 पॉइंट का नहीं लेके चलेंगे टॉलेंस तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम क्रियेट होने वाल क्या इसमें सेंटिमेंटर का इसमें ट्रेडिंग स्टरजी बनने वाली है अब जैसा कि हम आ गए हैं चार्ट पे सबसे पहले मौनिंग की अनाल्सिस की बात कर लेते हैं जो हम अनाल्सिस कर रहे थे मार्केट कहीं इस रेंज पे क्लोजिंग किया था और एक गैप नहीं है गैप अप एक सिर्फ मार्केट का चेंज उबर हुआ है नीचे से लेके मार्केट ने उपर क्लोजिंग किया है क्योंकि इससे पहले जो ट्रेडिंग हो रहे थी 69,000 के आसपास हो रहे थी 69,300 मार्केट उससे थोड़ा बहुत उपर निकला है और उस पर बाद में ट्रेंड क इसका कॉंटेक्ट है इसमें क्या सेंटिमेंट बन रहे अभी आप यहां पर देखिए और कुछ आपको लर्न करने को मिलेगा जो मार्केट था उसने लबग 200-300 पॉइंट इस कॉंटेक्ट उपर किया और इसका सेम इंपक्ट वहां जाके 1000 पॉइंट पर पड़ा क्योंकि क्यों यहां पर 69,000 के ऊपर ट्रेड कर रहा थाथा वहां पर 68,000 के आसपास ट्रेड कर रहा था 1000 पॉइंट का रिफ्रेंस था इसके बाद के एक ही कैडल ने जो इसका उपर का रेसिट्स लेबल था सेमेंटी थाउजड़ान इसके आसपास गई है पूरे दिन वहांब ट्र हाउजन का लेबल है वो important रहेगा इसी बेस से था क्योंकि यह एक जून का काम करने वाला था इसके लिए जब इस जून के नीचे निकलता तो दुबारा जहां से ओपनी हुई थी इसके लिए एक सपोर्ट का काम करने वाला था अब friends यहाँ पे थोड़ा सा और उपर अगर निकलता है इस zone पे जाता है तो यहाँ पे market is stuck हो जाएगा इनके से यहाँ पे नीचे closing करता है तो हो सकता हमें थोड़ा सा rally down side के लिए देखने को मिले अगर आपने यहाँ तक कुछ profit किया है तो definitely book कर लीजिए क्योंकि market जितना नीचे अभी जा रहा है उतना ही हुए उपर जाने की भी कोशिस कर रहा है तो हमें दोनों side की अभी move ऐसे ही लग रहे हैं जैसे market में भी कुछ clear sentiment बनता हुआ नहीं दिखाए पड़ रहा है तो ऐसे move में हमें थोड़ा सा wait and watch करना होता है कि कैसे sentiment बन रहा है कैसे में trading करना है अब further इसमें wait करेंगे नया trade नहीं लेंगे अगर हमारा sell side की opportunity हमने देख रखी थे तो हमारा stop loss यहाँ पे 70,172 के आसपास बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है आपको इसके आसपास यहाँ पे stop loss देखना चाहिए अब further अगर friends यहाँ पे हम कुछ और देखते हैं तो एक step हमें आगे जाना होगा पूरे दिन का sentiments और mood समसने के लिए उबराल market downtrend में था और downtrend में होने के बाद आज की जो trading हुई है लबगले इन दोनों trading को अगर अगर देख रहे हैं अगर इसी range में होता तो यह दुबारा से इंगल्फ type का pattern बनाने की कोसिस कर रहा है अगर फ्रेंट से इंगल्फ type का pattern यहां पे बन जाता है तो दुबारा से आपको यह opening के आसपास दिखाई पड़ेगा अगर in case closing इसी में हो जाती है लबग साथ से नौ बजी के आसपास पांच बजी के कैंडल है नौ बजी तक चार घंटे हो जाएंगे इसको अगर इस पे closing होती है तो हम हो सकता है हमें downside move मिले सारे लोग इसमें क्यों लेक बताते हैं ऊपर जाएगा तो यह करना नीचे जाएगा तो ऐसे हमें करना simple सा हमारा logic होता है इसमें कि हम यहाँ पे probability waste में करते हैं कुछ भी sure shot नहीं होता है everything was done probability and your confident believe और आपकी जो analysis है उसके उपर setup के उपर किया है क्योंकि हर एक ट्रेडर का अपना psychology होते है उसके सभी के psychology को समरी होके आपकी यह candle बनाने होई दिखाई पड़ते है इसमें volume की बात करें कई लोग इसमें buying कर रहे है कई लोग selling side कर रहे है किसी को buying side दी रहा किसी को sell side दी रहा अब दोनों side में दोनों लोगों का psychology impact कर रही है उसमें जिस side के लोग जाता होंगे उधर हो candlestick pattern बन जाएगा अब यहां पर जाने बाद कुछ लोग सोचते हैं कि यह buying side जाएगा तो buying side जाएगा तो buyers active हो जाएगा अगर यहां पर जाने पर कुछ लोग सोचेंगे नहीं है यहां पर time बिताया तो resistance में डाउंसाइड और फेस हो जाएगा तो नीचे की तरफ आप आता है इसी वज़े probability time frame में अगर हम देखते हैं तो candlestick pattern के face में अगर आप देखते हैं तो बहुत जबादस candle बनी है अगर इसकी closing 70,172 के ऊपर होती है तो definitely यह कल भी rally upside के लिए दिखाने की कोशिस करेगा लेकिन अगर इसके नीचे होती है तो फिर इसके लिए थोड़ सा weakness रहेगी जब तक कि यह previous candle के ऊपर जाके closing देना इस्टार नहीं करता है तो previous candle के ऊपर close करता है तो हम थोड़ा से risk लेके आप यह पर trade को ले जा सकते है अगर वाई इसके नीचे रहता है तब तक के लिए आपको थोड़ा सा bet करना होगे कि यहाँ पर फिर यह positive type का candlestick pattern बनता हुए दिखाई प होते हैं डिपेंड यह करता है कि आपका रिक्स वासर रिवाड क्या है उस बीच से आपका profit और loss डिसाइड होता है तो thank you friends अगर नहीं है तो इक बार लाइक कमें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें साथ में बाना मत भूलिए यहाँ आपको regular analysis मिलती है और उसमें यहार आपके लेडंश अधिस्टा नहीं है झाले साथ है यहाँ पल्भ अजस्टा वाद करें साथ यहाँ है जिसले करें सब्सक्छाइब करें से वाद दादब थ्यूब आपका नहीं है